Welcome to my YouTube channel V topic update. V topic update में आपका स्वागत है। तो एक और वैकेंसी जो आईबी की थ्रू आई हुई है, बहुत ही अच्छी जॉब होती है आईबी की। देखिए, इंटेलिजेंस ब्यूरो की तरफ से, ब्यूरो की तरफ से दो पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है। कौन-कौन से हैं? एक है सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव और multi tasking staff. Total post की बात कर ले तो कितने हैं? टोटल पोस्ट आपको 1525 पोस्ट हैं सेक्रेटरी असिस्टेंट के और 150 है MTS के। तो ये सारे डिटेल हैं। देखिए ये अप्लाई कब से होंगे, क्या है इसकी एबिलिटी, आइए सब देखते हैं हम। देखिए ये स्टार्ट हो जाएंगी। आ, सबसे पहले फ़ी की बात कर ले तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को चार सौ पचास रुपये, S C S T candidate को पचास रुपया लगेंगे और वहीं ऑल कैटेगरी के फीमेल जो है उनको पचास रुपया। ये लास्ट डेट है सत्रह फरवरी और अट्ठाईस फरवरी से ये स्टार्ट हो जाएगा, यानी सॉरी अट्ठाईस जनवरी से। तो आज लिंक इसका अपडेट हो जाएगा। और ये देखिए एग्ज़ाम का डेट अभी तो नहीं आया है, तो आइए देखते हैं इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस देख लेते हैं। एज की बात कर लें अठारह से पच्चीस वर्ष, MTS के लिए पच्चीस और सिक्योरिटी असिस्टेंट जो एग्जीक्यूटिव होता है उनके सत्ताईस मिनिमम एज है। कुछ और इम्पोर्टेंट बात देख लें, तो आइए इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाते हैं। ये है आईबी गृह मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। तो ये उनका ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ आपको दिख रहा होगा, देखिए online application post of A X या E E X E and M T S. तो ये है, देखते हैं इसको ओपन करके इनके लिंक पे। तो, तो अभी ये लिंक दिया गया है और ये अभी आ, मतलब अपडेट नहीं हुआ है, ये बहुत ही जल्द अपडेट हो जाएगा। आ, आज से ये अप्लाई स्टार्ट हो जाएगा। देखते हैं इसके और नोटिस की देखते हैं। तो इनका नोटिस देख लें। देखिए इनका जो नोटिस है, मैं जूम कर देता हूँ थोड़ा। आइए इनके नोटिस में देख लेते हैं क्या-क्या इम्पोर्टेंट है। देखिए ये इंटेलिजेंस ब्यूरो की तरफ से आईबी की तरफ निकलता है या गृह मंत्रालय के थ्रू ही निकलता है ये। देखिए ये दो पोस्टों के लिए मैंने बताया था, MTS के लिए और असिस्टेंट के लिए, सेक्रेटरी असिस्टेंट या उसी को एग्जीक्यूटिव कहा जाता है। आ, ये रहा मतलब आ, ये आ, तो ये कहाँ कहाँ ये अगर तल्ला में देखिए कितने पोस्ट है, ये सब बताया गया अहमदाबाद जितनी जगह पर जो आईबी का जो सबऑर्डिनेटरी है वहाँ से ये निकाला गया है, मतलब कहाँ खाली है वो बताया गया है। तो आप ये देख लीजिएगा नोटिस में कहाँ कहाँ कितने वैकेंसी है। इम्पोर्टेंट बात कर लेते हैं हमें जो हमारे लिए अभी इम्पोर्टेंट है, क्या क्लासिफिकेशन रहने वाला है और कितने ये क्या योग्यता होनी चाहिए हमारी। तो सबसे पहले देखिए जनरल कैटेगरी जो group C non gazette non ministerial है क्लासिफिकेशन, और पी एस के लेवल लेवल थ्री का ये जॉब है, इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार एक सौ पेमेंट इनका रहने वाला है। Pay matrix plus administrable central government allowance, और इसके साथ जो भी अलाउंस होता है वो। और MTS की बात कर लें तो वो लेवल वन का जॉब है, तो उनका कितना है, अठारह हज़ार से स्टार्टिंग है और छप्पन हज़ार नौ सौ तक का ये पे मैट्रिक्स है। आगे बात कर लें, ये कुछ काम की नहीं है, हाँ एजेंटियल क्वालिफिकेशन, तो हमारा मतलब इस फॉर्म के लिए हमें क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, तो मैट्रिकुलेशन टेंथ क्लास पास, यानी कि आपको टेंथ क्लास पास होना चाहिए कोई भी बोर्ड से इंडिया से। Possession of the domicile certificate of the state against which candidate has applied, यानी आप जहाँ से जिस स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं वहाँ का क्या चाहिए, डोमिसाइल चाहिए, यानी निवास प्रमाण पत्र चाहिए। Why knowledge of any one of the local language, यानी कि एक लोकल लैंग्वेज जैसे आपको हिंदी, मराठी, तेलुगु, ये में से किसी एक लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए। आ, आगे की बात कर लें, field experience in intelligence was desirable qualification, तो ये field experience in intelligence work होना चाहिए। आ, इसकी बात करेंगे हम बाद में, आगे देख लेते हैं। देखिए एज लिमिट की बात कर लेंगे तो नॉन एज एग्जिस्टिंग के लिए जो है सत्ताईस वर्ष है, वही MTS के लिए पच्चीस वर्ष है। तो आप लोग टेंथ पे ये वैकेंसी है, टेंथ जिनका हो गया है वो अप्लाई कर सकते हैं। आ, आ, देख ले इसके किस तरह एग्ज़ाम होंगे और क्या-क्या रहने वाले हैं सब्जेक्ट, उनके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए इसमें रहेगा spoken ability to be assessed at the time tier three exam interview, यानी कि 10 मार्क का आपका इंटरव्यू होने वाला है, वो भी स्पोकन एबिलिटी, यानी कि आपको बोल जो इंग्लिश लैंग्वेज में बोलने के लिए आपको इंटरव्यू जो लिया जाएगा तो इंग्लिश में ही लिया जाएगा।
इंटरव्यू पर्सनालिटी टेस्ट 50 मार्क का होने वाला है। ये है टीयर थ्री, टीयर टू और टीयर थ्री। और टीयर वन में बात कर लें कि तो क्या होने वाला है, तो टीयर वन की बात कर लें तो देखिए टीयर वन कितने मार्क का रहेगा, हंड्रेड मार्क का रहेगा और एक आवर का टाइम, यानी सौ सौ क्वेश्चंस रहेंगे सौ मार्क का और एक घंटे का टाइम मिलेगा। इसमें सब्जेक्ट क्या क्या रहेंगे आपको, online examination objective type MCQ, यानी कि ऑनलाइन एग्जाम होने वाला objective type divided into five parts, content बीस क्वेश्चंस ऑफ, यानी कि पांच भाग में है, पांच सब्जेक्ट है और बीस बीस नंबर का है। जनरल अवेयरनेस, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड यानी math, reasoning, numerical analytic logical ability reasoning, तो जन जीके, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश रहेगा और जनरल स्टडीज रहेगा, तो यानी पाँच होगा। और इसमें नेगेटिव मार्किंग है वन बटे फोर, यानी कि एक एक गलत पे चार, चार गलत पे एक नंबर चले जाएगा। आगे बात कर लें offline exam of descriptive type, जो ऑफलाइन होगा सेकेंड ईयर का वो क्या होगा, डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा। क्या डिस्क्रिप्टिव में क्या लिखना है, translate translation of a passage of 500 word from local language dialect to English and vice versa, यानी कि जो भी इंग्लिश में दिया जाएगा वो आपको लोकल लैंग्वेज लैंग्वेज में लिखना होगा। इसके लिए आपको 40 मार्क एक घंटे का टाइम दिया जाएगा। और इसके बाद कर लें टीयर टू में ही स्पोकन रहेगा, 10 मार्क का रहेगा। ये कब होगा, टीयर थ्री के एग्जाम के टाइम रहेगा, उसी टाइम हो जाएगा क्या, आ, पार्ट टू जो है इसका है, पार्ट टू टीयर टू का वो होगा क्या, इंटरव्यू के टाइम ही होगा। तो ये था। आ, बाकी आप जानते ही हैं वो कैटेगरी मिनिमम कैटेगरी रखा जाता है पास होने के लिए कितने। और इसके बाद और आगे देख लें, एप्लीकेशन पोर्टल भी, भी ऑपरेशनल इक्कीस एक दस टू दस दो तक टिल इतना रजिस्ट्रेशन ड्रॉप। हाँ, ये कुछ काम की नहीं है। फी की बात कर लें तो पचास रुपये बता एस सी एस टी और जो भी कैंडिडेट हैं फीमेल उनके लिए, अब बाकी वही चार सौ पचास लगेंगे जनरल और ओबीसी को। आगे बात कर लें, ये बस इतना ही कुछ हमारे लिए इम्पोर्टेंट है अभी। तो आप आईबी में जिसे आईबी में जाना है तो वो MTS और इस एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए जाके जाइए और फॉर्म अप्लाई कीजिए। और लास्ट डेट है आठ सत्रह तक, तो सत्रह से पहले आप फॉर्म भर लें और आप इसकी तैयारी में लग जाए। जो एसएससी का जो सिलेबस होता है सेम वही सिलेबस रहने वाला है। बीस बीस क्वेश्चन का पांच सेक्शन में ये सौ मार्क का क्वेश्चन एक घंटे में होगा। तो ये था तो आज से ये आईबी का फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो जाएगा। तो जाइए अप्लाई कीजिए और अपनी तैयारी में लग जाइए। Thank you, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। अच्छा लगे तो कमेंट और लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में आपको कुछ भी अगर आ, आ, यहाँ सजेशन देना हो तो कमेंट में आप कर सकते हैं। मिल तब तक के लिए thanks, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।